प्रवाद रादे रादे जैसरी कश्ना जुड़े विध्यार्तियों का आपके अपने उतकर्स एग्रिकल्चर यूटूब चैनल पर आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है जुड़े विध्यार्तियों में पराग जी पलक जी गोईन जी राजमिवाल जी विष्णु जी माहिका जी जैवीर क पोरिवाल जी सभी का हार्दिक स्वागत सभी को गुड़ मॉर्निंग सभी का तहे दिल से आबार है और आज के सेसेशन को हम आगे बढ़ाएंगे देखेंगे कुछ आज के विषेस क्यूसन जो वर्स 2000 आपके 18 में असिस्टेंट एग्रिकल्चर ओफिसर में पूछ लिए गए थे गुड़ मॉर्निंग रविंदर जी जोती जी सुमन जी तो सुरू करते हैं पूजा जी सुरू करते हैं आज के इस अपने विषेस सेसन को देखिएगा कौन कहता है कामियाबी किस्मत तै करती है इरादों में दम हो तो मंजिले भी जुका करती है अगर आपके इरा आसान है कोई विषेस कोई क्यूशन यानि के ऐसा नहीं है जिस पर हमने चर्चा नहीं की हाँ अगर और क्यूशन है तो आप सेंड कर दीजेगा संडे स्पेशल क्लास में हम चर्चा कर लेंगे तो ठीक है शुरू करते हैं आज के इस सेसन को आगे की तरफ बढ़ाते हैं आ आपको यही बताना है नोन इडीवल यानि की एक होता है आपके पास इडीवल बूसरा है नोन इडीवल और आपको यही बताना है बिल्कुल बड़ा पेपर ही एसा है जो आपने भेजा है बहुत अच्छे से मुझे पूर्ण रूप से विश्वास है कि लगभग जो 40 सब्सक्राइब कर सकते हैं मनीजा राजि सब्सक्राइब मैं एक्चुनि में मोबाइल नहीं रखता समझ घाज चाइब मेरे पास मोबाइल का अभाव है तो मोबाइल नहीं रखता बेटा तो मोबाइल नहीं है तो फिर नमबर भी नहीं होंगे निमल लिकित में से कौन सी एक खाद्य तेल की खली है सरसो तो देखेगा सरसो को हम पसो को खिलाते हैं सरसो की खली को महुआ मधु का लोंगी फोलिया क्या कहते हैं तो इसे कहते हैं आप मधु का मधु का लोंगी फोलिया क्या कहते हैं मधु का लोंगी फोलिया इसका बोटर निकल नाम है यह नो नीडिबल को केक है और इसे जब इसकी महुआ की खली को अगर सोल में हम काम में लेते है तो द्यान र करना इसको विफफोर साठ दिन यानि कि below 60 डेज इसक के जाता है सोल में यूज किया जाता है तो राइट आंसर क्या है महुआ के किनी की मधू का लोंगी फोलिया बोट निकल आशी जो भाई है वो इससे क्या बनाते हैं आपके सराब भी बनाते हैं यह द्यान रखना है तो चलें अगले क्यूशन पर बिल्कुल सही है पराग जी आपका जवाब अगला क्यूशन है आपके स्क्रीन पर तो देखेगा गुच्छा रोग एक देहिक विकार है क्लस्टरिंग डिजीज तो देखेगा अगर आप देखेंगे आम में तो आम में आपको दिखेगा गुच्छा मुच्छा रोग क्या होता है गुच्छा मुच्छा बोलते हैं ना भाई गुच्छा मुच्छा रोग बोलते हैं अरे भाई माल फोर्मेशन सुना होगा ना आपने माल फोर्मेशन किते टाइप की होती है दो टाइप की होती है एक कौन सी होती है वानस पतिक और दूसरी होती है फ्लोरल दूसरी कौनची होती है फ्लोरल यानि की पूस्पी है कौनची होती है फ्लोरल यानि की पूस्पी है तो देखेगा वानस पतिक जो होती है वो इसकी लीप में नजर आएगी पतियां आपके एक जगे बंच बना लेगी फ्लोरल में देखेंगे तो फूस्प जो होते हैं इसके क्या है एक जगे ही आपको नजर आएंगे ये ध्यान रखना है तो यह इस्तिती आपके किस में देखने को मिलती है मैंगो में देखने को मिलती है अब इसका authentic ऐसा कोई पर्मान नहीं मिला कि काज क्या है तो देखेगा काज क्या है इसका आपके physical disorder है तो हम कह सकते हैं कि किसी विशेज परकार के nutritional की कमी हो सकती है nutrition की क्योंकि यहाँ अगर देखेंगे तो लिखा क्या है physical disorder यानी कि विशेज परकार सी आपन कह सकते हैं कि various types लिए जिम्यदार, environment जिम्यदार हो सकता है कोई आपके fungus इसके लिए जिम्मेदार हो सकती है तो various types इसके लिए जिम्मेदार है ये ध्यान रखना है आपको तो किस में होती है mango में होती है दो type की होती है एक vegetative होती है और एक floral होती है ये ध्यान रखना है आपको ठीक है तो यहां right answer क्या है भी है आपका आम यहां देखोगे केले में बंची टॉप होती है यह ध्यानकना आपको बंची टॉप बिल्कुल सही है आपका जवाब जो है आम अगला क्यूशन देखो आपके स्क्रीन पर निमन लिखित में से पपिता की कौन सी किस्म गाइनोडायोसियस नहीं है क्या है गाइनोडायोसियस नहीं है यह बताना है यानि कि गाइनोडायोसियस नहीं है इट मिन्स डायोसियस वेराइटी है बिल्कुल सरपंच जी के पडोसी पनामाविल्टी बोलते हैं उसे आपके केले में तो यहाँ देखेगा पूसा ड्वार्प, सूरिया, पूसा मेजेस्टी और कुर गहनी ड्यू तो देखेगा पूसा ड्वार्प के साथ में एक और याद रखना पूसा नन्ना क्या होती है पूसा नन्ना एक और वेराइटी आती है पूसा गैंटे पूसा गैंटे कुछ और वेराइटी है को वन, को टू, को फोर, को फाइप, को सिक्स एक और variety आती है red lady कौन सी red lady ये क्या है सारी की सारी तो बेटा ये जो लिखी है ये dioces variety है ये ध्यान देगना क्या है dioces variety तो सारी की सारी पूसा ड्वार्प पूसा नन्ना पूसा गेंट को वन को टू को फोर को फाइब को सिक्स रेड लेड़ी आरे dioces variety और पापाया यानि कि आपको ध्यान रकना इसका सही जवाब क्या होगा आपका ए यानि कि सुर्या संद्राई सोलो पूसा मेजेश्टी कूर गहन्यूड्यू गाइनो डाइव सियस है और इनके लिए नर्की आउशकता नहीं होती है नर्की आउशकता नहीं होगी यानि कि विदाउट मेल के ही इनमें आपको फ्लोवर्स फ्रूटिंग होती भी नजर आएगी चले अगले पर अगला क्यूसन देखेगा आपके स्क्रीन पर ललित कौन से फल की किस्म है ये बताना है तो ललित का रंग कैसा होगा तो देखेगा इसका रंग होता है कई बार लिखा हुआ होगा गुलाबी रंग और कई बार आपको लिखा हुआ मिल सकता है लाल रंग का गुदा लाल रंग का गुदा तो गुलाबी रंग का गुदा पल्प हो स द्यान रखना है आपको यह कहां से निकली है तो यह Central Institute of Subtropical Horticulture आपके लखनव से निकली है यह ध्यान रखना यहीं से एक और वेराइटी निकली है बहुत प्यारी वेराइटी है स्वेता कौन सी है स्वेता देखिएगा ये लाल गुदे से है तो एक और वेराइटी आप याद करियेगा एपल कलर कुछ याद आ रहा है एपल कलर से यानि कि एपल जैसी वेराइटी है अमरूद की एपल कलर देखिएगा एक और वेराइटी आती है इसकी हपसी एक और वेराइटी आती है बेहद कोकोनट बेहद कोकोनट तो ये सारी की सारी वेराइटी इस परकार की है जो अल्टरनेट वेराइटी जो ज्यादातर आप से पूछा जा सकता है ये ध्यान रखना है आपको तो स्वेता ललित एपल कलर हपसी बेहद कोकोनट इलाबाद सपेदा लखनव 49 जिसे आप सरदार कहते हैं आपके हिसार सुर्क है इलाबाद सुर्क है आपके ये कुछ वेराइटी है जो आपको ध्यान रखनी है ठीक है हाँ सरदार बेटा इसी की है तो ये आपके क्या है अंगूर की वेराइटी है ये ध्यान रखना ग्रेप्स की वाइटिस वीनी फेरा वाइटिस वीनी फेरा बेटा अरुका मर्दूला इसी की है मर्दूला तो अनार की है लेकिन अर्का मर्दूला इसकी है अर्का किरण भी इसी की है अर्का रस्मी भी वेटा इसी की है अगर मर्दूला की बात करें तो देखेगा सोरी अपने यहां वाइटी स्वीनी फेरा कर दिया वही गलती से इसको सुधार लेना ये रहा अमरूद तो ये सारी क्या है अमरूद की वेराइटी है ये ध्यान अकना आपको अमरूद की वेराइटी है सारी की सारी आपके सीडेम गवा जाओ ये रहा बेटा पराग जी अरका मर्दूला अरका केरण और रस्मी सिरफ मर्दूला बात करें तो आपके पोमो ग्रेंट की होगी ये ध्यानकना है खरीद सकते हैं ले सकते हैं बेटा बेटा बताया चित्तिदार भी इसी की है गुड मोर्निंग लविना जी गुड मोर्निंग बेटा अब देखेगा यहाँ पर अरका कंचन के जनक है यानि कि अरका कंचन किस से विक्षित हुई है लोचन चत्रवेदी जी प्लांटेशन क्रोप्स जो हम है संडे विसेज क्लास में कर सकते हैं बाकी तो बेटा समय नहीं मिल पाता है क्योंकि ओफलाइन जो है क्लासेज ओफलाइन भी शुरू है तो ओफलाइन बेचेज भी चल रहे हैं उसके बाद बेजेशे यूटूब पर है उसके बाद में और भी कई काम है तो अपन क्या है संडे विसेज में प्लांटेशन क्लास देख सकते हैं आपकी जो है हमारे उसमें शुडूल में आपकी क्लास है विटा अरका कंचन के जनक है अनाब एशाही क्विन ओफ वाइन वाड बलेक चमपा और थोमसन सीडलेस तो ये देख रहा है आपको बैंगलोर बल्यू और बलेक चमपा अंगूर क्लान और बलेक चमपा ये आपको वेराइटी जो है ये बतानी है कौन सी किसकी वेराइटी है तो देखेगा बलेक चमपा और थामसन सीडलेस इसको कहते हैं अरका नील मनी अरका नील मनी बैंगलोर बल्यूर बलका आपके बलेक चंपा कौनची है तो अरका शाम कौनची है अरका शाम और यहां देखेगा अनाब एशाही और क्विन ओफ वाइन वार तो अनाब एशाही इसकी क्या है बीज वाली किसम है और ये आपसे इससे क्या बनाते हैं तो आप सर्दियों में जो खाते हैं मुनक का वो इसी से बनाते हैं तो राइट आंचुरा आपका A है बलेक चंपा और थोमसन सीडलेस जो है आपके ध्यान रकना अरका नील मनी है यह ध्यान रकना क्या है अरका नील मनी और बैंगलोर ब्ली और बलेक चंपा क्या है अरका शाम है यह ध्यान रकना एक स्क्रीन शोट जरूर लेलेस का बिल्कुल जैवीर खौरिवाल जी बिल्कुल सही आनसुर है आपका रविंदर जी बिल्कुल सही आसुर है आपका छले आगे आगे आएगा बिल्कुल मझू जी गुड मोर्निंग वेटा अगला क्यूसरि देखेगा आपके स्क्रीन पर डिब्बाबंदी के पहले कौन से फलकी पीलिंग नहीं की जाती तो ध्यानक ना डिब्बाबंदी में जो प्रिंसिपल से उनमें से आपके क्या है आपके एक और इंपोर्टेंट पीलिंग उनमें पीलिंग की जाती है तो पीलिंग की जाती है तो अनानास कोमोसस इसमें आपके क्या होती है पीलिंग होती है आम तो आम में भी पीलिंग की जाती है आपको पता है आम में भी पीलिंग की जाती है और यहां देखेगा चेरी और सेब सेब में भी पीलिंग की जाती है सेब में भी पीलिंग की जाती है लेकिन चेरी जो है एजिटीज जो होती है साप करने के बाद एजिटीज वैसा का वैसा उसे किस में काम में ले लेते हैं डिबाबंदी में काम में लेते हैं ये ध्यान रखना है आपको तो cherry में नहीं की जाती है peeling ये ध्यान रकना क्योंकि cherry क्या होता है pulpy part है गुदे वाला part है अगर आपने उसका छिलका उतारा तो सारा मामला उसका water में क्या हो जाएगा घुल जाएगा ये ध्यान रकना कोई बात नहीं गोईंद जी अगर इस समय LIVE ये नहीं ले सकते तो अपवली question सकते हैं बाद में recorded class देख सकते हैं ये क्या है cherry तो ध्यान रकना cherry में आपके peeling नहीं की जाती है ये ध्यान रकना है cherry में peeling नहीं की जाती है लाल कलर का आपके होगा ये इसके एक डंडी सी लगी होती है इसको हटा दिया जाता है और इसके बाद इसे धो करके साप करके उचित जो आपके इसका solution है उसमें डाला जाता है बिल्कुल लोचन जी बहुत बढ़ियार बहुत अच्छे से है ठीक है चलें आगे अगला क्यूशन देख लेते है हाँ जो ये बी एच्छी वर्ड ने जो इमेज भेजी है एजिटीज ये चेरी की फोटो है ये किसकी है चेरी की फोटो है ये ध्यानकना नमस्ते इस्वर जी नमस्ते अगला देखेगा डाकस करोटा की इस्टतम बीजदर किलोग्राम पर हेक्टर क्या है आपको बताना है हर राजस्तान की चेरी लसुडे को कहते है तो देखना गाजर की इस्टतम बीजदर किलोग्राम हेक्टर क्या है वाट इस दा ओप्टिमम सीड रेट किलोग्राम पर हेक्टर अप कैरोट 4 to 5 6 to 10 12 to 15 और 18 to 20 बताईएगा क्या होगा इस्ट्रोबेरी अलग है और चेरी अलग है चेरी और इस्ट्रोबेरी में दोनों में फरक है अब देखिएगा गाजर की सीड रेट के अगर हम बात करें तो गाजर की जो सबसे फैवरेबल जो सीड रेट होती है वो 4 से लेकर के 6 किलोगराम होती है चार से छे किलोग्राम पर हेक्टर गाजर की सीड एट होती है गाजर के साथ ध्यानकना एक और क्रोप है गाजर कौन सी है जड़ वाली क्रोप है तो एक और जड़ वाली क्रोप है कौन सी मूली और मूली की किती होती है लगबग इससे डबल यानि कि मूली की seed rate होती है आठ से लेकर के बारा किलो ग्राम के बीच में आठ से दस हो सकती है दस से बारा हो सकती है ये ध्यान रखना आपको तो यहां कितनी होगी आपके गाजर की seed rate जो है चार से पांच केजी होगी ये ध्यान रखना है चार से पांच केजी तो ये राइट आंसर माना गया है आरपेसी के द्वारा चार से पांच केजी अगर मूली की बिल्कुल जोती जी सही कहा आपने मूली की सीडेट आठ से बारा तो मूली की सीडेट नो से दस हो सकती है आठ से दस हो सकती है 9-12 हो सकती है 10-12 हो सकती है कुछ भी हो सकता है 8-12 के बीच में यह ध्यानकना आपको तो यहां क्या है राइट आंसर आपका ए है यह ध्यानकना है आपको लगभग इसी के आसपास आपके सरसो की भी दीखेगी 5-6 केजी 4-5 केजी के आसपास हाँ ओप्शन पर निर्भर करेगा बिल्कुल सही है बेटा आपका तो राइट आंसर आपका ए है यह ध्यानकना आपको बीचदर बेटा ध्यानकना आपको बीचदर हमेशा वेरियेबल है जो नजदी की आंसर होगा वो आपको जवाब देना है बिल्कुल मंजुजी आपकी 5-7 केजी सीड रेट भी ठीक है लेकिन 5-7 यहां नहीं है तो 4-5 वाला कर देंगे अपन 9-10 मूली का ठीक है आपका बिल्कुल सही 8-10 है तो वो भी गलत नहीं है वो निर्भर करेगा कि आपका ओप्शन क्या है यह ध्यानकना आपको अगला क्यूशन देखो हाइब्रिड टी गुलाब का वयावसाइक परवर्धन नीमन लिकित में से किस विधी से किया जाता है एक है आपके पास हाइब्रिड टी इसमें चाई जेसी सुगंद आती है एक होता है देशी गुलाब देखिएगा जो द्रड़कास्ट कलम है हार्ड वूड कटिंग है वो देशी गुलाब में काम में ली जाती है किस में देशी गुलाब में फिर है टी बडिंग ये बिलकुल सही है आपका जवाब कि टी कलिकायन का परियोग हाइब्रिड आपके टी में जिसके कहते हैं गुलाब में काम में ली जाती है हाइब्रिड जो टी गुलाब है उसमें काम में लेते हैं एयर लेरिंग एयर लेरिंग अगर आप देखेंगे तो आपके लीची में काम में आती है आपके अमरूद में काम में आती है नीमबू वर्गिये फ्रूट्स में काम में लेते हैं यह आपको ध्यान रखना है हाँ बिलकुल सही है देशी गुला में हाड वूड कटिंग सकर्स देखेगा आपके केले में सकर्स काम में लिये जाते हैं बिल्कुल शाम सुन्दर जी आपने जो बी जवाब दिया बिल्कुल सही है फिटनेस फ्रिंग बोक्स जी लीची आपका बहुत प्यारा जवाब है चंदन भामु जी राम केला जी जोती जी बिल्कुल सही जवाब है वो बिल्कुल सही जबाब है ठीक है देखेगा ये क्लासेज आपके लिए कितनी इंपोर्टेंट है अगर ये क्लासेज आप लगातार देखते हैं या इनके आप साथ साथ में कोई नोट्स बना लेते हैं तो किसी भी परकार की एक्जाम जो आपके विसेश रूप से किसमे है आपके एगरी कल्चर की होती है उसमें अगर आप एक बार क्या कर लेंगे रिवाइज कर लेंगे तो निस्ट रूप से आपके बहुत सारे क्यूसंस आपको यहां से मिल जाएंगे तो exam में आपको बहुत ज़्यादा समश्या नहीं होगी अम्रूद में ले लेते हैं बेटा air layering काम में लेते हैं अम्रूद में in arching इसका commercial propagation है commercial propagation है हाँ, leechy में काम में ले लेते हैं ठीक है, आपके देखेगा ये paper आपके देखेंगे तो क्या है agriculture का आपके 360 एगरी कल्चर का 360 analysis है सारे सब्जेक्ट इसमें आ जाते हैं एगरी कल्चर में आपके होटी, एग्रो, एनिमल अस्वेंड़ी, आपके एकोनोमिक्स, इस्टेटिक्स, प्लांट बिरिडिंग, आपके extension सारे subject यहां आ जाते हैं तो यह सारे के सारे questions आपके क्या हैं बहुत important हैं और जिन्होंने C.U.E.T. का exam दिया होगा उन्हें निशित रूप से पता होगा क्या आपके questions आपके यहां से मिले हैं यह ध्यान रखना आपको ठीक है तो आपके T.Budding अगला question देख लो गुलाबी सडन रोग किस पसल में पाया जाता है गुलाबी सडन और गुलाबी सडन का English word देखो आप परपल ब्लोच तो ध्यान रकना परपल ब्लोच यह आपको ध्यान रकना है I.C.R. मेबी जो आपके अक्टूमबर फेस्ट विक इन विच क्रोप इज डिजीज परपल ब्लोच इज फाउंड गुलाबी सडन रोग किस में पाया जाता है तो देखेगा यह फंगस के यह ध्यान रकना तमाटर में होता है मटर में होता है फूल गोबी में या प्याज में तो ध्यान रकनेगा मेरे प्यारे यह है आपके परपल ब्लोच जो डिजीज है ये किस में होती है ये आपके ओनियन में होती है ये ध्यान अगरा किस में प्याज में होती है अभी बताएंगे बड़ा जेट काउंसलिंग की बात कर लेते हैं ये प्याज में होता है अब ये प्याज में देखेगा सीधी आपको इस परकार से नजरा सकता है यानि कि प्याज की पत्यों में जग्र जग्र دिखेंगे इस पोर्ट्स बन जाते हैं इसमें ये ध्यान रखना है और अगर ज़्यादा रूप होगा तो प्याज की पत्य क्या हो जाएंगे नीचे की तरफ गिर जाएगी जले भी रोग आपके क्या इसके राउंड सेफ में आपको नज़र आएगा तो इसलिए बोल सकते हैं इसे अंकित माहुर जी बिटा एग्रिकल्चर सूपरवाइजर का आप कोर्स पर्चेज कर सकते हैं लाइव जो रिकोर्डिंग कोर्स है वो पर्चेज करना उसमें लाइव आपको क्या मिलेगी क्लासेज मिलेंगी हाप प्याज में बिल्कुल मेरे प्यारे आपका बोल्टिंग होता है बिल्कुल होता है बोल्टिंग ये ध्यान रकना है देखेगा बिटा आपके जो जेट के काउंसलिंग के बारे में बार बार जो क्यों संसारे हैं उसकी बात कर ले जेट काउंसलिंग जो है मेबी आपके इस महिने में हो जानी चाहिए, में भी इस महिने में आपके जेट की काउंसलिंग स्टार्ट हो जानी चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे देरी हो रही है, आपके ये सेशन भी फिर आगे आने वाले समय में आगे की तरफ बढ़ेंगे, इसके पीछे कारण है कि अभी तक जेट की क कोलेजेज खुली है उन नई एगरी कल्चर कोलेजेज के कुछ इशूज है कहां उन्हें रन करवाया जाएगा क्या उनकी आपके बिल्डिंग्स की व्यवस्ता होगी उनके द्वारा कुछ अमाउंट संभंधित यूनिवर्शिटी में जमा करवाया जाता है फिर सबसे कोडिनेशन नहीं हो रहा तो यह समश्या आपके है पहले क्या हुआ करता था कि जितनी भी कोलेजेज थी किस से किसके साथ कोडिनेट थी आपके यूनिवर्शिटी के साथ लेकिन इस बार क्या हुआ इन्होंने एग्री कल्चर यूनिवर्शिटी के साथ उनका कोडिनेशन हटा करके एग्री कल्चर को कोलेज एजूकेशन के साथ दे दिया यह द्यानकना है आपको ठीक है तो चले आगे अगला देखो रूबी किस पसल की किसम है बील अनार अमरूद और आउला तो यहां देखो यह रूबी जो किसम है ना कितनी इंपोर्टेंट है आप एक बार देखेगा यह 2018W में पूछ लिया यह 2021 प्रीपीजी में पूछा यह 2022 प्रीपीजी में पूछा देखेगा इन दिनों में यानि कि पिछले तीन-च्यार साल से लगातार इसक्यूसन को पूछा गया है अब आपको ध्यानकना यह रूबी यह जो वेराइटी है यह आपके IIH- में पूछा रूबी ईसक्राइए है तो किसकी यह अर्किवेराइटी है यह रूबी IIHR तो यही क्यूशन पूछा जा चुका है दो तीन वार तो important क्यूशन है यह ध्यानकना आपको रूबी किसकी है आपके तो अनार की है यह पूछा जा चुका है अगले क्यूशन पर चर्चे अकट ले दें हैं देखेगा यहाँ गुलाब की कौन सी स्पेसिज में एसेंसियल ओयल की मातरा दिखोती है रोजा मल्टी फ्लोरा, रोजा बोर्बियाना रोजा डोमेंसियाना, रोजा चाइनेंसिस बताइएगा कौन सी आपके गुलाब की जो वेराइटी है इस पेसिज है उसमें essential oil ज्यादा पाया जाता है तो देखेगा सामान्यत है जब गुलाब की बात की जाती है तो इसमें जो essential oil पाया जाता है वो 0.02 से ले करके 0.04% तक होता है लेकिन आपके अगर देखेंगे रोजा डोमेंसिया ना जीसे आप दमस्क गुलाब कहते हैं जीसे आप चेती गुलाब कहते हैं यह है अपनी essential oil और wishes सुगंद के लिए जाना जाता है और यह आपको ध्यान रकना है कितना होता है 0.05 से ले करके 0.06 के मध्य पाया जाता है या यू कहूं कि more than 0.04% से ज़्यादा पाया जाता है यह ध्यान रकना आपको इस चीज़ का ध्यान रकना आपको ठीक है तो यह है आपके रोजा डोमेंचियाना शीज का right answer है राजस्तान में इसकी खेती खमनोर है रासमन में होती है हल्दी गाटी में होती है यह ध्यान रकना तो राजस्तान में कहां होती है इसकी खेती विशेस रूप से राजस्तान में तो देखेगा खमनोर और एक हो तो हम कह सकते हैं कि इसकी खेती आपके राजस्तान के राजसंबंद जिले में होती है ये ध्यानक ना राजस्तान के राजसंबंद जिले में होती है बेटा डेरी प्रोडेक्ट्स भी करवाएंगे अगला क्यूसन देखो पूसा मुक्ता कौन सी पसल की किसम है पूसा मुक्ता तो मुक्ता है इसका नाम इसका मतलब किसी ना किसी चीज से तो मुक्त है और मुक्त कौन सी है तो मुक्त है ये किस से आपके काला सडन रोग से किस से काला सडन रोग से मुक्त है ये ध्यान रखना है आपको काला सदन रोग से जेन्तो मोनास कंपेसी dessus इसके द्यान राकना है अगर देखें तो इस काला सदन को आपके लिखा हुआ मिलेगा ब्लेक रोट यह ध्यान रखना तो वेराइटी किसकी है पूसे पूसा मुकता तो पैसे पत्तागोबी के वेराइटी है पत्तागोबी की वेराइटी अगर देखेंगे तो प्राइड ओफ इंडिया है कोपेन हैगन कोपेन हैगन मार्केट है पूसा अरली है इसी की यह आपको ध्यान रखना है तो पत्ता गोबी की है यह ध्यान रखना है आपको पूसा मुक्ता तो पूसा मुक्ता किसकी है आपके पूसा ड्रम हेड भी इसी की है पूसा ड्रम हेड लेट ड्रम हेड यह क्या है आपके इसी की वैराइटी है यह ध्यान रकना आपको तो यह है पत्ता गोबी यह ध्यान रकना आपका बीज का राइट आंसर है के बेज हाग गोल्डन एककड बिल्कुल बेटा golden एकड इसी की है golden एकड इसी की है ठीक है तो ये आपको ध्यान रकना है पूसा संबंद इसी की है ये black road से resistant है ये ध्यान रकना आपको यानि ब्लेक क्रोड हममुक्ता है यहूं कि सिर्फ मुक्ता है बेटा फूसा मुक्ता नहीं सिर्फ मुक्ता के चले आगे सरपंज का पूडोशी सर मेरी 500 ठाउन रेंक है यह मिल जाएगी बेटा मिल जानी चिए के टिगरी में आपकी चले हागे अगला क्यूसन देखो आपके स्क्रीन पर डेंपिंग ओप रोग कौन से फल पसल में सामानेता पाया जाता है डेंपिंग ओप बिल्कुल राजमेवाल जी सही है गोल्डन एकड नमस्ते बेड़ा साक्सी जी नमस्ते आदरे गलानी से कहते डेंपिंग ओप तो देखेगा कवक के द्वारा होता है नर्सरी की समश्या है पर्मुक रूप से नर्सरी की समश्या है पर्मुक रूप से आपके पपीता में होता है सब्जू में देखेंगे तो टमाटर में आपके पर्मुक रूप से नजर आएगा सो लेनेशी में टमाटर, बेंगन, मिर्च वगरमी यह ध्यानकणा जहां नर्सरी होती है वहां डेंपिंग ओप यहां किसमें है तो आपके पपाया में बिल्कुल सही है आपका राइट आंसुर केरी का पपाया एसका सही जबाब है पोध साला का या नर्सरी का रोग है बिल्कुल सही है नर्सरी डिजीज है ये ध्यानकणा आपको अगला क्योशन देखो आपके स्क्रीन पर निमन लिखित में से कौन सी भारतिय कर्शी की विशिष्टता है पेकलिरीटी ओफ एंडियन एग्रिकल्चर विज़ान लिखित में से कौन सी बारतिय कर्शी की पर्मुक विशेष्टा है पेपर नहीं है तो पेपर नहीं होने की वज़े से आपके क्या क्योशन का पता नहीं लग पाता जिनके पास है वो भेज दीजेगा अपने उसको चर्चा कर लेंगे, सोल कर लेंगे तो देखेगा मोसमी वर्षा पर निर्बरता, नगदी पसलों का उत्पादन, भूमी जोत का समान वित्रन, अधिक पूंजी का निवेश तो भारतिय कर्शी की विशेष्टा क्या है? अधिक पास है, यानि की कम से कम पैसा खर्च करना चाते है, ज्यादा से ज्यादा उत्पादन लेना चाते हैं, ये ध्यानकना भारत में ऐसा नहीं होता, ये योरोपियन कंट्रीज में होता, भूमी जोत का समान वित्रन, तो हमारे यहां लैंड होल्डिंग में बहुत ज्य अगर उसमें देखेंगे तो आपके लगबग मोर देन 60% किसानों के पास लगू और सिमान्त जोते हैं ये ध्यान रखना है आपको तो यहां ये भी अमारे यहां विशेष्टा नहीं नगदी करोफ हम कम बोते हैं हम क्या हैं तो भारतिय कर्शी की पर्मु की विशेष्टा है मोसमी कर्शी पर निर्भर और भारतिय कर्शी को मानसून का जुआ कहा जाता है क्या कहते हैं भारतिय कर्शी को मानसून का जुआ कहते हैं ये ध्यान रखना तो एग्जाम ने जो एग्जामिनर था उसने क्या किया आपके डारेक्ली क्यूसन नहीं पूछा कि मानसून का ज विशिष्टा है तो ये वाली भारती कर्शी की विशिष्टा नहीं है बलकि ये किसकी है तो ये है European Agriculture की ये सारी की सारी विशिष्टा है आपको European Agriculture में देखने को मिलेगी ये दिहानकना है आपको अगला क्यूसन देखो बहुत प्यारा क्यूसन है भारत में Economic Survey 2017-18 के अनुसार वर्स 2016-17 में भारत में खाद्यानों के उत्पादन का अस्तर क्या था तो बिटा पुराना है नहीं पूछे का एक्जाम में राइट आंसर दो सो पिछोतर पॉइंट 68 मिलियन टन है आईएगा 21 और 22 के अगर आज का अकबार खोल करके देखेंगे अगर आज का अकबार अग अध्यान उत्पादन का अपना चोथा एस्टीमेट जारी किया और चोथा एस्टीमेट ही फाइनल एस्टीमेट में कनवर्ट होगा और कितना उत्पादन है तो 315.7 मिलियन टन इसको क्रोड में लिखा हुआ है वहाँ पर 31.57 क्रोड लिखा हुआ है यह ध्यान रकना अगर अगर आप 20 और 21 की बात करेंगे मेरे प्यारे तो देखेगा 20 और 21 में 300 310.310.74 मेलियन टन है अगर आप 19 और 20 की बात करेंगे अगर आप 19 और 20 की बात करेंगे तो यहाँ पर 297.5 मेट्रिक टन आपके इसका खाध्यान का उत्पादन है यह ध्यान रकना है तो यह आज के अकबार की खबर है कौन सी यह वाली 2021 और 22 का भारत सरकार ने चोथा अगरी मनुमान जारी किया दूसरे अगरी मनुमान में 306 के आसपास था तो कुछ गठा है चोथा अगरी मनुमान लगबग मान के चलिएगा कि यही उत्पादन आपका फाइनल आखड़ा होगा यह ध्यान रकना आज के अकबार में कर्शी से जुड़ीवी दो मुखे खबरे हैं जिनमें से एक हमने चर्चा कर ली है एक और है कि के सी सी के उपर अब 3 लाग रुपे तक अगर कोई लोन लेता है तो उसके साल में देड़ परसेंट की छूट और होगी उसमें तो यह करंट में हम देखेंगे यह ध्यान अकना आपको 21-22-315.7 मैट्रिक टन 20-21 में 310.74 मैट्रिक टन और 19-20 में 207.7 मैट्रिक टन और सोडा और सत्रा में हमारा राइट रांसवर यहाँ डी है यह तीनों आप लिख ले ना भई आप इन तीनों को लिख ले ना एक बार हाँ बिल्कुल सही है राजस्तान पत्रिका में है वेटा ख़बर तो तो डीज का राइट रांसवर है चलें आगे अगला देखो यहाँ पर नेक्ट क्यूशन आपके स्क्रीन पर कर्शी जनगणना 2015 सोडा के अनुसार 2010-11 की तुलना में वर्स 2015 सोडा में राजस्तान में भू जोतों के अंतरगत आने वाले छेतरफल में कितने परतिशत की कमी आई तो देखी गा मेरे प्यारे यह कर्शी जनगणना अब हमारे यहाँ स्टार्ट हो चुकी है 2022 में अगस्त में सुरू होगी यह ध्यान अकबार से लगातार टच में रहेना यह द्यानद अगर से लगातार टच में रहना अगर इसमें कुछ भी आपके नई update होती रहे तो उनको note करते रहना और निशित रूप से हम भी आपके साथ इसमें मिले रहेंगे और आपको update करते रहेंगे current के classes में अब देखेगा यह करशी जनगरना जो है ये परतेक पाँच वरस में होती है ये ध्यानकना परतेक पाँच वरस में होती है इस चीज का ध्यानकना पिछली करेंट कलास में मैंने आपको कम्पलीट करवा दिया था कि एगरी कल्चर सेंसेस क्या होता है पहली बार कब हुई क्या है एगरी कल्चर सेंसेस तो देखेगा आपके जो लेंडिंग जो आपके क्या है लेंड होल्डिंग जो है ये कितनी गठी राजस्तान में तो 1.24 इसका मतलब आप समझ रहें इसका मतलब यानि की जोतों का जो आकार था वो गठा यानि की जनसें क्या बढ़ने से भूमी के टुकडी हुई यह आपको ध्यान रखना अगर आप इनको जोड़ेंगे marginal, small, semi-medium, medium और large अगर इन पांचों को अगर जोड़ेंगे किसको अगर आप जोड़ेंगे सीमान्त यह होल्डिंग तो यही तो होती है जोत सीमान्त लगू, आर्दमध्यम, आर्दमध्यम, मध्यम और दिर्ग अगर इन होल्डिंग्स को अगर आप एड़ करेंगे किसमे 2010-11 की और 2015-16 की तो राजस्तान में 1.24% की कमी आई है यह द्यानकना 1.24% की कमी आई है इनको आप एड़ कर लेना फिर परसंटेज में कनवर्ट कर लेना आपके पता लग जाएगा 2010-11 और 2015-16 अब हमें क्या ध्यान रखना है तो आपको मैं बता देता हूँ आप याद रखिएगा 2015-16 की एग्रिकल्चर सेंसस और अब आपको याद रखनी है 2021-22 की सेंसस जो अभी गणना होनी है अगर यह दोनों याद हो गई तो आपका मामला सेट है यह ध्यान अकना आपको तो 1.24% डिक्रीज है राजस्तान की आपके लेंड होल्डिंग अगला देखो विपड़न रितू यानि की वर्स 18-19 के लिए ग्यहूं का न्यूंतम समर्तन मुल्य निर्धारित किया गया था यह आपको बताना है तो यहाद ध्यान रखना है अगर MSP की बात करें तो MSP आपको ध्यान रखना है पसल की बुआई से पूर्वे गोसित होती है तो क्या होती है MSP पसल की बुआई से पूर्वे बुआई से पूर्वे गोसित होती है साल में दो बार एक खरीब से पहले और एक रभी से पहले अब ग्यों की पूछे रभी तो ध्यान रकना अब रभी आएगा तो उसकी घोशना होगी लेकिन पीछे जो ग्यों की रभी जा चुकी उसमें 1925 रूपे है ये ध्यान रकना आपको ठीक है तो यहां लगबग 1725 के आसपास है जो इसका राइट आंसर है ये ध्यान रकना तो यहां आपको ध्यान रही रकना है कि इसका क्या राइट आंसर होगा नहीं पूछे जाएगा करंट पूछेगा आपसे ये ध्यान रकना आपको करंट पूछेगा ठीक है अगला क्यों से देखो वर्स दोहजार ग्यारा की जनगणना के अनुसार भारतिय करसी में महिलाओं का योगदान बताने के संभंध में निमन लिखित में से कोंसा तथ्थ्य सही है बताईएगा 2011 की जनगना की अनुसार भारतिय कर्षी में महिलाओं के योगदान को आइडेंटिफिकेशन करने के लिए कौन सा कतन या तथ्य सही है इन में से आपको ये बताना है मेरा सवाल आपसे ये है कि एगरिकल्चर में महिलाओं की भागीदारी को देखते हुए कर्षक महिला भागीदारी दिवस कब मनाया जाता है बताईएगा कर्षक महिला भागीदारी दिवस कब सेलिबरेट किया जाता है ये आपको जवाब देना है तो देखेगा कुल महिला मुख्य कामगारों में 80% तो 80% महिला ये कर्षी पर निर्बर नहीं है क्योंकि टोटल अगर आप देखेंगे तो टोटल ही हमारे 54.56% के आसपास हम किस पर है 5 दिसंबर को मेरे प्यारे सोईल डे सेलिबरेट किया जाता है इंटरनेशनल सोईल डे 3 दिसंबर को नहीं बेटा 4 दिसंबर को ये द्यानकना क्या 4 दिसंबर को अभी हाल ही में 15 अगर्ष्ट की क्लास को देख ले ना आप एक बार 12.8% कारी कारी जोते operational जो लेंड है operational holding है उसमें महिलाओं का मालिकाना हक है बिल्कुल सही है कर्शी शिक्षा द्यस 3 दिसंबर को तो ये द्यानकना 12.8% कारी कारी जोते ऐसी है जो महिलाओं के आदिपत्ते में है ये द्यानकना है आपको तो 12.8% of the operational holding were opened by women जैसे इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि 12.5% लगू, सीमान, अर्दमध्यम, मध्यम और दिर्ग जो जोत हैं उनमें 12.8% की हिस्सेदारी महिलाओं की है ये ध्यानकना महिलाओं के नाम है ये ध्यानकना आपको तो यहां क्या है? 20 का आपका राइट आंसर है, बाकि बड़ी जोतों का केवल 20% तो बड़ी जोतों में महिलाओं की कोई VCS भूमी का नहीं है सिमान तो और लगू जोतों की सिरेणी में 50% सेदी कारे-कारी जोते महिलाओं की तो ये नहीं है 20 का सही है, एक चीज ध्यान रखना ऐसे क्यूशन जो है हम, आपके करंट की जो आगे क्लासेज होंगी उन में हम चर्चा करेंगे अगला क्यूशन देखो आपके, ये भी थोड़ा साख छोटा है लेकिन इसको अपन बढ़ा लेते हैं, इंगलिस वाले को नीचे दे रहे हैं ये ध्यान रखना आपको, अब साथ दिख जाएगा आपको, अब देखेगा सुची एक में कुछ संस्तान है, यहां कुछ संस्तान है इनको सुची दो के साथ सुमेलित किया जाना है, ये आपको ध्यान रखना है भारतिय खाद्य निगम Food Corporation of India FCI की स्थापना 1965 में होती है कर्षी और ग्रामिन विकास का राष्ट्रिय बेंक यानि की नाबाड की स्थापना 12 जुलाई 1982 को होती है राष्ट्रिय उद्यान बोर्ड National Horticulture Board की स्थापना 1984 में होती है राष्ट्रिय कर्षी सहकारी विप्णन संग यानि की नाफेड की बात कर रहा है और नाफेड की स्थापना होती है 2nd October 1958 यह आपको ध्यान रखना है अब आ जाईएगा यहाँ 1965 कहां है तो देखेगा 4 1982 कहां है 2 1984 कहां है 3 और 1908 एक 4, 2, 3, 1 4, 3, 2, 1 तो यह रहा पहले में देखो आपके F से 4 A में 4 देखो यह रहा फिर देखेगा 2 फिर देखेगा 3 और फिर देखेगा 1 20 का right answer है यह ध्यान रकना मेरे प्यारे 20 का right answer है यह ध्यान रकना आपको 20 का right answer है ठीक है स्क्रीन शोट ले सकते हैं FCI 1965 नाबाड 12 जुलाइग 1982 NHB 1984 नाफेड 2nd October 1958 ठीक है अगला क्यूसन देखो आपके स्क्रीन पर भारम उत्पाद की समान मात्रा के लिए उपभोगता दुआरा अदा की गई कीमत तता उत्पादक दुआरा प्राप्त की गई सुद कीमत के अंतर को अक्सर क्या कहते हैं बहुत प्यारा क्यूसन है बहुत प्यारा क्यूसन है और यहां से लगबग हर बार क्यूसन पूछा जाता है हर बार question पूछा जाता है यह ध्यान रखना आपो प्रेक अब देखिये। पहला देख लेते हैं विपणन लागत क्या होती है इसे कहते है marketing cost तो जो विध्यारती इसको लिखना चाहे वो लिख लेना विपणन लागत क्या होती है तो देखियेगा विप्णन लागत का मतलब होता है कर्षी उत्पाद को उत्पादन अस्तल यानि की कर्षक उत्पादन अस्तल से अन्तिम उप्भोगता तक विप्णन लागत है या ध्यानकना कर्षी उत्पाद को उत्पादन अस्तल से अन्तिम उप्भोगता तक पहुचाने में कर्षक यानि की किसान विप्णन संस्ता तता मध्यस्तों द्वारा मध्यस्तों द्वारा वहन की गई रासी क्या कहलाती है मारकेटिंग कोश्ट कहलाती है तो मारकेटिंग कोश्ट का मतलब क्या होता है सुन लीजेगा मारकेटिंग कोश्ट का मतलब होता है जैसे ये पैन है इस पैन को पैन नहीं समझना इसको ग्यों समझना है ये ग्यों है मैं एक किसान हूँ ये मेरे यहां पेदा हो रहा है और ये एक अंतिम उपभोगता है तो इस ग्यों को यहां तक पहूँचने में किसान के दोवारा विबिन मद्यस्तों के दोवारा जितना पैसा खर्च किया जाता है उसे कहा जाता है marketing cost कहा जाता है ये ध्यान रखना है क्या है marketing cost तो marketing cost क्या है उत्पाद का करशक के करशक से लेकर अंतिम उभोगता तक पहुचने के मद्धे में जो भी राशी खर्च हो रही है चाहे वो करशक करें चाहे वो कोई विपनन संस्ता करें और चाहे वो क्या करें आपकी कोई मद्धेस्त करें ये ध्यान रखना है आपको ठीक है अगला देखो अगला क्या है विपनन दक्सता क्या होती है इसे कहते है marketing efficiency तो इसका मतलब क्या होगा आपको ये ध्यान रखना है तो लिखेगा कर्षी उत्पाद को कर्षी उत्पाद को कर्षक से अंतिम उपभोगता बहुत माइनर डिफ्रेंस है अंतिम उपभोगता तक कम से कम कम से कम विपनन लागत में कम से कम विपनन लागत में पहुचाना क्या कहलाएगा विपनन दक्सता यानि कि कम से कम पैसों में आपके पहुचाना वो कहलाती है विपनन दक्सता और यहां देखेगा मेरे प्यारे कीमत विस्तार क्या है तो देखीगा कीमत विस्तार का मतलब होता है कि आपके जिसे कहे प्राइस स्प्रिड देखीगा कोई कर्शी उत्पाद है कोई कर्शी उत्पाद है अब कोई कर्शी उत्पाद का जो पैसा अगर दे रहा है किसान को तो वास्तों में किसान को कितना मिलता है? यही बात है, यहाँ पर क्या लिखा है? कि फारम उत्पाद यानि कि कर्शी उत्पाद की समान मातरा के लिए उपबोगता द्वारा अदा गई कीमत और उत्पादक द्वारा प्राप्त की गई सुद कीमत के बीच का अंतर इसे आप समझना किस चीज को कीमत विस्तार को यहां पर यहां समझेगा कीमत विस्तार क्या होती है कीमत विस्तार इसे प्राइस स्प्रेड कहते हैं ध्यान रकना प्राइस स्प्रेड अब कैसे समझेंगे इसे बहुत सरल सब्दों में समझेंगे आप यहां देखेगा यहां यह क्या है यह कर्शी उत्पाद है यह क्या है तो यहां देखेगा आपको जिसे कहें तो यह कौन है अन्तिम उपभोगता है क्या है अन्तिम उपभोगता है अब देखेगा मैं कहूँ कि इस अन्तिम उपभोगता ने इस कर्शी उत्पाद का कितना रुपए दिया दस रुपया पेमेंट किया इसने इस अन्तिम उपभोगता ने इस कर्शी उत्पाद का दस रुपए भुगतान किया लेकिन देखेगा अगर हम बात करें यहां तो यह जो कर्शी उत्पाद यहां तक पहुँचा उसके बीच देखेगा आपके क्या हुआ परिवेहन तो परिवेहन की लागत भी लगी होगी मैं कहूं कि परिवेहन की लागत दो रुपए लगी थी देखेगा यहां क्या था यहां पर आड़तिया था इस आड़तिया ने क्या किया एक रुपए यहां ले लिया यहाँ देखिएगा ठोक विक्रेता है इस ठोक विक्रेता ना भी कुछ पैसा कमाया होगा दो रुपया इसने कमा लिया यहाँ पर फिर खुद्रा विक्रेता है इस खुद्रा विक्रेता ने भी आपके कुछ पैसा कमाया होगा जैसे मैं कहूं दो रुपया कमा लिया समझेगा दो रुपे कमा लिया अब देखिएगा यहाँ पर दो और दो चार एक पाँच और दो साथ देखिएगा इस दसमे से साथ रुपे निकालेंगे तो बच गया तीन रुपे अब मुझे यह बताईगा यह कर्शी उत्पाद यानि की कर्शक को कितना रुपे मिला कर्शक को मेरे प्यारे तीन रुपे मिला तो देखिएगा इस तीन रुपे और दस रुपे के बीच का जो अंतर होता है वही कीमत विश्तार कहलाता है वही कीमत विश्तार कहलाता है एक बार आप मुझे ये बता दीजेगा ये समझ में आया की नहीं आया आड़तिया मतलब बेटा जो कमिशन लेता है बीच में जो कमिशन लेता है बीच में अब देखीगा एक बार पुने कर्शी उत्पाद कहां उत्पन होगा कर्शक के खेत पर उत्पन होगा कर्शी उत्पाद को खरीदने के लिए अंतिम उभोकता ने कोई पेमेंट किया उसने तो दस रुपे का पेमेंट किया लेकिन वास्तों में किसान को मिला क्या किसान को मिला तीन रुपेया अरे भाई दस तो इसने पेमेंट किया किसान को तीन रुपय मिला तो बाकी का साथ रुपय कहां गया ये साथ रुपया कुछ पैसा परिवहन में लगा, कुछ आर्टियों ने ले लिया, कुछ थोक विक्रेताओं ने ले लिया, कुछ खुद्रा विक्रेताओं ने ले लिया और यही क्या कहलाता है आपके कीमत विस्तार प्राइस स्प्रिड कहते हैं यह ध्यान रकना है आपको और यहां क्या पूछा है फारम उत्पाद की समान मात्रा के लिए उपभोगता दुआरा अदा की गई कीमत और उत्पादक दुआरा यानि की किसान दुआरा प्राप्त की सुद कीमत के मध्धे का अंतर क्या है कीमत विस्तार यह सी है यह ध्यान रखना विप्णन माध्यम मार्केटिंग चैनल यानि कि किसी भी उत्पाद को बेचने के मार्केटिंग चैनल क्या है यह ध्यान रखना है यह तीन जो स्टेटमेंट आपके पास विप्णन लागत डबल एओ, एओ, आइसी ए आर की कोई सी भी एक्जाम उठा करके देख लेना, इन तीन में से एक स्टेटमेंट हमेशा पेपर में होता है, अगला क्यूसन देखेगा, कर्शी को एपर्टेक्स वित पोशन का संबंद निमन लिखित में से किस से संबंदित है, बताएगा, कर्शी को एपर्टेक्स वित पोशन का संबंद निमन लिखित में से किस से है, यानि कि एपर्टेक्स, तो डारेक्टली देखें तो भूमी सुधार के लिए जो भी रिंड दिया जाएगा, वो डारेक्ट है, दूधारू माएसी पर जो भी खर्च किया जाएगा, वो डारेक है लेकिन यहां देखेगा कर्षक सेवा समीतियों को उपलब्द करवाए गए रिन से तो जो फार्मर सर्विस सोसाइटी जहें उनको जो रिन उपलब्द होता है या वो जो रिन उपलब्द करवाती है वो एव वर्तेक्स वित पोशन है इन डारेक्ट ली है यह ध्यानक आप को बाकी भूमी के सुधार के लिए डारेक्ट है दूधारू के लिए और पाद्द यानि कि यह तीनों के तीनों सीधे नजर आ जाते हैं यह ध्यानक ना डीज का राइट आंशर होगा तो देखेगा दे इन डारेक्ट फिनांशियल टू अगरी कल्चर आर एसोसेटेड विट वीच अप दे फोलोइंग लोंस गीवन फॉर लैंड रिक्लेमेशन लोंस गीवन फॉर मिल्च के टल लोंस गीवन फॉर प्लन प्रोटेक्शन मेजर्स और फिनांसिंग दा फार्मर सर्विस सोसाइटीज डीज का आंसर है अगला क्यूशन देखो नाबाड का मुख्याले कहां इस्तित है या नाबाड का कारियाले कहां इस्तित है तो देखेगा नाबाड अगर आप नाबाड की बात करते हैं तो देखेगा नेशनल बैंक फोर एग्रिकल्चर रूलर डवलप नाबाड 1979 1979 में एक कमेठी बनती है कमेठी का नाम है सिवरमन कमेठी सिवरमन कमेठी और यह बनती है कब तो यह मार्च 1979 में 30 मार्च को यह सिवरमन कमेठी अपनी रिपोर्ट देती है कब देगी तो यह मेरे प्यारे यह देगी 1979 नवंबर में संसद से 1981 में क्या हो जाता है कानून पारित होता है और 12 जुलाई 1982 को यह संस्तान एक्टिव हो जाती है कितने रुपे के साथ तो 100 करोड रुपे की पूंजी के साथ क्यूशन पूछा जाता है कि नाबाड की सुरुवाती पूंजी कितनी थी तो नाबाड की सुरुवाती पूंजी आपके 100 करोड रुपे थी वर्तमान में कितनी है इसकी पूंजी लगबग लगबग आपके 1500 करोड के आसपास है यह ध्यान रकना आपको तो नाबाड का मुख्य कार्याले कहां इस्तित है मुंबई में इस्तित हैं यह ध्यान रकना है आपको कहा क। ठीक है तो क्या है मुंबई इसका right answer है सर्बोम्बय और मुंबई एक ही है या एक ही है वई इसलाब क्योंसाटण देखो बारत में परधान मंत्री पसल बिमा योजना किस वर्श सुरू की गई इसे PMFBY कहते हैं, इसकी सुरुवात खरीप 2016 से होती है, एक्जेक्ली डेट देखे तो 18 फरवरी 2016 से होती है, इसमें कुछ संसोधन किया गया और PMFBY 2.0, ये आपके कब है, तो ये खरीप 2020 से एक्ट्यू है, अब ये क्या हो गया? PMFBY अनिवारिय नहीं, बलकि एच्छिक है, आपकी इच्छा है तो लो, आपकी इच्छा है तो मत लो, ये ध्यान रखना, तो कब से? वर्स 2016 से आपके ये एक्ट्यू है, ये ध्यान रखना है, ठीक है? खरीप में 2%, रभी में 1.5%, और आपके और ट्री कल्चर क्रोफ में देखेंगे, तो 5% प्रीमियम कर्सक ही सारासी है, ये ध्यान रखना है, तो यहाँ वर्स 2016 इसका राइट आंसर है, ये ध्यान रखना है आपको. PMFBY 2.0 का मतलब है, इसमें कुछ संसोधन किया गया, और इसे अब आजकल एचिक कर दिया गया, इसके बारे में विश्तार से पूरी डिटेल के साथ इसी यूटूब चैनल पर अलग से वीडियो मिल जाएगा, आपको बना हुआ है. अगला क्यूसन देखेगा, राष्ट्रिय कर्सी विकास योजना, इसे कहते हैं RKVY, राष्ट्रिय कर्सी विकास योजना, इसकी सुरुवात, वर्स 2007 में हुई थी, ये ध्यान रखना है. में भारत सरकार राज्यों को वितिय सहायता परधान करती है, वर्स 2015-16 से भारत सरकार ने अपने योगदान को कम किया, इसे सुनिएगा, यह योजना वर्स 2007 में सुरुवात की गई थी, जिस समय इस योजना को सुरू किया गया, उस समय 100% यानि कि कैंद्रिय भार कितना था 100%, तो इस समय कैंद्र सरकार इसका 100% पैसा वहन करती थी, यह ध्यान रखना, कैंद्र का अंस कितना था, 100%, अब यह कब तक चला, तो देखेगा, वर्स 2014-15 तक कैंद्र का अंस इसमें 100% हुआ करता था, लेकिन वर्स 2015-16 से क्या किया केंदर सरकार ने इसमें से केंदर सरकार ने अपनी इस्सेदारी गठा दी कितनी गठाई? 100% से गठा करके इसे कर दिया गया 60 यानि की केंदर का इसा इसमें वर्तमान में 60 है संबंदित राज्ये का इसमें 40% है तो आज इसमें कितना है? 60-40 का रेशो है ये ध्यान रखना है आपको 100% से गठा कर 60% कर दिया गया तो ध्यान रखना राज्यों में इसकी श्तिती कैसी है? 60 अनुपात 40 ये ध्यान रखना अगर आप देखेंगे पूरुवतर राज्य है तो देखेगा पूरुवतर राज्य है और पहडी राज्यों क reality की अगर बात करें तो यहां इससा है 90 नुपात 10 और अगर कैंदर साशित देखेंगे कैंदर साशित देखेंगे तो कैंदर साशित में 100% इससे दारी किसकी है? कैंदर की है ये ध्यान रखना तो आरके वीवाई में आज वर्तमान में केंदर का इसा 60% है राज्ये का इसा 40% है पूर्वतर राज्यों में इसका 90 नुपाद 10 यानि की केंदर 90 पैसा राज्ये का 10 पैसा केंदर साशित परदेशों में पूरा का पूरा केंदर सरकार वहन करती है यह द्यान रखना तो चले इस्ताफना राजस्तान के कौन से जिले में की गई थी तो देखेगा वर्स 2011 की बात है इस समय केंदर में जो सरकार है वो किसकी है तो ध्यानकना आपके जिसको कह सकते हैं यूपीय सरकार है इस समय केंदर में तो यूपीय सरकार की जो पार्टिय धेक्स है सोनिया गांदी वो राजस्तान का कौन सा तो राजस्तान का बाश्वडा जिला और राजस्तान के बाश्वडा जिले से आपके नेशनल रूलल लिवूड लाइवलिवूड मिसन इसकी स्तापना आपके सुरू होती है और कहां से बाश्वडा से सुरू होती है यह ध्यानकना आपको ठीक है यह आ तो देखेगा क्लास कैसी लगी क्लास के बारे में अपने विचार जरूर साजा करें और ध्यान रखेगा परतेक सनीवार और रविवार पर आता है दस बजे एगरीकल्चर करंट की क्लास होती है तो इस class के लिए ज़्यादा से ज़्यादा विध्यार्टियों को इस YouTube चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों को share करें और बताएं कि उतकर्स भी आपके लिए लेकर के आया है agriculture का उतकरष्ट पेमाना आने वाले समय में agriculture field officer के भी बैच चनने वाले हैं और कर्षी परव्यक्सक की तैयारी करने चाहता है अगर कोई विध्यार्टि ओफ लाइन तो उतकर्स में उसके लिए बैच शुरू हो चुके हैं तो अपना एडमिशन लेकर की अपना इस्तान निशित कर सकते हैं तो मिलेंगे अगली क्लास में तब तक के लिए आप सब विध्यार्टि को नमस्कार जे हिंद जे भारत बेस्टो पलक